हेलो दोस्तों मैं आपको आज सुवा का नजारा देखा रहे हैं कि बहुत सारे भजरंग वलीगी आ चुके हैं और आके आम के पेड़ पे बेठे में आम का मंजर सब ठा रहे हैं उसका धीरी धीरे सभी के च्छत पर जाएंगे जितना फूल लगा हुआ है सब को बरबात कर द में आज सब्सक्र एंगों चेसे जाता है कि सुवां और सभी अपने बगीचे एंगों को उस्टस के लिए में चछत के आजाते हैं सुवां-खुर्ची में बैढ जाते हैं और यह तीन-सね चार घंटा रहते हैं फिर अपने दुसरे इलाके में चले जाते हैं दुसरे तुट तवाह करने के लिए लंका दहन करने के बाद ये अब दुसरे के घर के छट पे आके तवाह करते हैं, दहन करते हैं उनके वगीचे को, खूल, खुलवारी को लहसुन को खा रहा है और जाता है कि बानर जाने आधी का स्वाद की इस जाने आधी का स्वाद की में फस्सफूल को आधीी को भी दए quietly than छोड़ते हैं ज से नाधी को भी चलहती है कि अधर आ रहा है इस्थचा फूल लगा Are कितना मेहनत करके पूल को खार खार के खाएंगे हम लोग जैसे ही देखते कि अनवान जी आ गाएं तो लाठी डंटा लेके तयार रहते हैं अपने फुलवारी को जोगने के लिए जब तक चले नहीं जाते हैं तक तक हम लोग यहीं खड़े रहते हैं बेठे रहते हैं चाहे और भूक रहे या बारिस रहे उसमें लोग बारिस में चाहता लेकर खड़े रहते हैं देखिए कितने सारे आ गया है पूरे बाल बच्चा के साथ देखें वहां बच्चा काला जैसा अब बच्चा बहुत बच्चा लटक रहा हैं अपनी मा का पेट पकड़के यह कूच ज पर पूछ जाता है दूसरे बिल्डिंग से तिसरे बिल्डिंग को जाता है अब यहीं द्रोक्स नाथ करते हैं अब मैं इधर हमारे च्छत पे बहुत सारे बजरंग बली आ चुके हैं अब ब्लॉप मैं बंद कर रहा हूं वीडियो को